Hello everyone, welcome to my channel. We will learn today India's main ports. आज हम लोग जानेंगे भारत के प्रमुख बंदरगाह। इससे पहले मैंने भारत के प्रमुख बंदरगाह की part 1 की वीडियो बनाई है, उसे प्लेलिस्ट में जाकर आप चेक कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ, वहां से भी आप इसे देखकर अपने नॉलेज को इंक्रीज कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या किसी एकेडमिक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो बेशक ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। part 1 में मैंने 7 बंदरगाह के बारे में आपको अवगत कराया है। आज मैं 8 नंबर से बता रहा हूँ, इसे आप गौर करें। 8 नंबर में हल्दिया। कलकत्ता बंदरगाह के दक्षिण में हुगली नदी पर कलकत्ता के भार को कम करने हेतु बनाया गया है। यानी जो कलकत्ता बंदरगाह है उसके जो भार है उसे कम करने के लिए हल्दिया बंदरगाह बनाया गया है। यहाँ तेल शोधन कारखाना भी है। इससे आप अवगत हो गए। अब हम लोग 9 नंबर पॉइंट को जान लें। विशाखापत्तनम बंदरगाह। अब ये क्या कह रहा है, इसे भी आप गौर करें। विशाखापत्तनम बंदरगाह के, यह बंदरगाह देश के पूर्वी तट पर आंध्र प्रदेश के महानगर विशाखापत्तनम में बनाया गया है। ठीक है, यानी यह बंदरगाह देश के पूर्वी तट पर आंध्र प्रदेश के महानगर विशाखापत्तनम में स्थित है। ठीक है, किस महानगर में? विशाखापत्तनम में। यह एक प्राकृतिक और गहरा बंदरगाह है। यहाँ से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यह कैसा बंदरगाह है, तो आप बेशक कह सकते हैं प्राकृतिक और गहरा बंदरगाह है। भारत का सबसे गहरा बंदरगाह कौन है? तो वह है विशाखापत्तनम बंदरगाह। यह जहाजों का निर्माण एवं मरम्मत की जाती है। यहाँ पर क्या है, यहाँ, यहाँ छूट गया है, इसे आप ध्यान दें। यहाँ जहाजों का निर्माण एवं मरम्मत की जाती है। यह बंदरगाह अपने कार्यों की गुणवत्ता एवं उत्पादकता के लिए प्रसिद्ध है। तो भारत का सबसे जो गहरा बंदरगाह है वह है विशाखापत्तनम बंदरगाह। हम लोग 10 नंबर पॉइंट को जान लें। चेन्नई बंदरगाह भारत के तमिलनाडु राज्य में स्थित यह एक कृत्रिम बंदरगाह है। इसे भी आप गौर करें, तमिलनाडु राज्य में स्थित यह क्या है? कृत्रिम बंदरगाह है। भारत का दूसरा सबसे बड़ा यातायात घनत्व वाला बंदरगाह है और भारत का सबसे पुराना कृत्रिम बंदरगाह कौन है? तो चेन्नई बंदरगाह है। देखिए, दो प्रकार के बंदरगाह होते हैं, एक होता है प्राकृतिक बंदरगाह और एक होता है कृत्रिम बंदरगाह। कृत्रिम बंदरगाह जो होता है वो बनाया जाता है, बट जो प्रकृति खुद बना देती है उस बंदरगाह को, ठीक है ना, उसे प्राकृतिक बंदरगाह कहते हैं। एनोर बंदरगाह को चेन्नई बंदरगाह का दबाव कम करने के लिए विकसित किया गया है। यानी चेन्नई में ही कौन बंदरगाह है? एनोर बंदरगाह को चेन्नई बंदरगाह के दबाव को कम करने के लिए विकसित किया गया। ठीक है, तो चेन्नई बंदरगाह कैसा बंदरगाह है? तो वह एक कृत्रिम बंदरगाह है। हम लोग 11 नंबर पॉइंट को जान लें। पारादीप बंदरगाह यह भारत के पूर्वी तट के किनारे उड़ीसा राज्य में स्थित है। यह कहाँ है पारादीप? उड़ीसा राज्य में स्थित है। यह कोलकाता तथा विशाखापत्तनम बंदरगाह के लगभग बीच में स्थित प्राकृतिक संरचना का बंदरगाह है। इस बंदरगाह से उड़ीसा और बिहार के खनिजों का निर्यात किया जाता है तथा मशीनों, उर्वरक, गंधक, इंजीनियरिंग सामान आयात किए जाते हैं। यानी इस बंदरगाह से किन किन चीज़ों का आयात किया जाता है, किन किन सामानों का आयात किया जाता है, तो आप बेशक कह सकते हैं मशीनों, उर्वरक, गंधक, इंजीनियरिंग सामान आयात किए जाते हैं। और इस बंदरगाह से उड़ीसा और बिहार के खनिजों का निर्यात भी किया जाता है। और यह जो है बंदरगाह पूर्वी तट के किनारे उड़ीसा राज्य में स्थित है। यह भी एक प्राकृतिक संरचना से बनाया गया बंदरगाह है। हम लोग ट्वेल्व नंबर पॉइंट को जान लें। तूतीकोरिन बंदरगाह, यह बंदरगाह तमिलनाडु राज्य के दक्षिणी छोर पर स्थित है। इसे भी आप गौर करें, तमिलनाडु राज्य के दक्षिणी छोर पर स्थित है। यहाँ से नमक, मछली, सीमेंट, लिग्नाइट, तंबाकू, चावल आदि निर्यात किया जाता है एवं मशीनें, उर्वरक, सूती वस्त्र इत्यादि वस्तुओं का आयात होता है। यानी तूतीकोरिन बंदरगाह जो है वो तमिलनाडु राज्य के दक्षिणी छोर पर स्थित है और यहाँ से किन किन वस्तुओं का निर्यात होता है या आप कह सकते हैं आयात होता है, तो निर्यात की जाने वाली वस्तु जो है नमक, मछली, सीमेंट, लिग्नाइट, तंबाकू, चावल है। अपितु जो आयात करने वाली जो वस्तुएं हैं वह मशीनें, उर्वरक, सूती वस्त्र इत्यादि। ओके, हम लोग थर्टी नंबर पॉइंट को जान लें। थर्टी नंबर पॉइंट जो है वह है पोर्ट ब्लेयर, अंडमान निकोबार में यह स्थित है। कहाँ स्थित है पोर्ट ब्लेयर? तो आप कह सकते हैं अंडमान निकोबार में स्थित है। और 2010 में तेरहवें बंदरगाह के रूप में इसे मान्यता मिली। तो आपने टोटल आज 13 पॉइंट्स कंप्लीट कर ली। part 1 में मैंने 7 पॉइंट रखा था, उसके बाद जो बचे हुए पॉइंट्स इसमें मैंने बताया आपको। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो लाइक करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।